ओके आज मैं स्टार्ट करने वाला along Digital Product Selling Challenge in India for 7 days आज है चैलंड का day 1 और 7 day में आपको पता चलेगा कि क्या हम profit में चल रहे हैं या loss भी चल रहे हैं Digital product selling business यह ऐसा business है जिसमें आपको सिर्फ एक बार setup करना होता है लाइक कोई PDF, e-book, कोई कोर्स, ये सारी चीजे डिजिटल प्रड़क्ट सेलिंगे अंदर आती हैं तो Day 1 में हमने सबसे पहले एक डिजिटल प्रड़क्ट को फाइनलाइज करना है जो की हमारे लिए profitable हो और उसकी market में requirement भी हो सबसे पहले मैं ads library में गया और वहाँ पे मैंने bundle करके search किया मेरे साबने काफी सारी डिजिटल प्रड़क्ट आ गए जिनकी भी ads चल रही थी तब जाकर मुझे पता चला कि आखिर market में चल क्या रहा है तो सबसे जादा जो चीज चल रही थी वो थी reels bundle और YouTube Shorts bundle मुझे एक चीज तो पता चल चुकी थी कि market में bundles ही चलने वाले हैं और bundles का डेर already मेरे पास पड़ा हुआ था basically मेरे पास काफी सारे bundles पड़े हुए reels के bundles satisfy reels, AI reels, motivational reels और 2D animation funny reels इन सारे bundles को मैं already बेच चुका हूँ और उनसे मैंने डेर लाक से जादा पैसे कमाए हैं लेकिन मैंने बेचे थे single single करके अब टाइम है इन सारे bundles को एक ही bundles में त्यार करके बेचने का ओके तो आज है हमारा day to off digital product styling challenge और आज किस दिन हम बनाएंगे एड क्रियेटिव जो कि लोगों के सामने आएंगे दैन हमें अर्णिंग होगी लिए चल्दी से मैंने दुकान की किसफ़ाई और पहुंच किया मैं अपने डेक्स पर अपने product के लिए एड्स बनाने के लिए मैं यूज़ करूँगा Photoshop प्लस Canva पहले मैंने Canva में template बनाए and then इसको में लेकर चला गया Photoshop में और Photoshop में जाकर करके हमने एक e-book create की finally हमारे सारे एड क्रियेटिव त्यार हो चुके हैं मैंने यहां पर दो एड्स बनाई हैं जो कि हम कल रण्ड करने वाले हैं Facebook एड्स पर और फिर देखेंगे इसका क्या revenue बनता है क्या result हमें देखने को मिलता है सच में मेरी हालत पतली हो चुकी है आँखें कंप्यूटर में गाड़ गाड़ कर आज है day 3 और आज के दिन हमें काम काफी जादा है हमने अपना प्रोड़क्ट फाइनलाइज कर लिया है एड्स हमारे बनकर तयार हैं आज हमें अपनी website की तरफ जाना होगा जिस पर लोग आकर अकरशित होने वाले हैं वैसे website का यूज मैं बिल्कुल भी नहीं करने वाला क्यूंकि एक software है platform है जिसका नाम है Cosmofeed उसमें हम एक payment page create कर सकते हैं और उसी में हम अपने चितर बगारा भी post कर सकते हैं मतलब लोगों को समझाना होता है ना एक landing page जिसको बोलते हैं कि आखिर इस course या bundle में है क्या तो Cosmofeed में हम अपना landing page भी बनाएंगे और Cosmofeed में हम अपना payment gateway भी चिपकाएंगे तो मतलब website की हमें जुरूरत नहीं पढ़ने वाली हैं तो आज आओ फिर जल्दी से यार Cosmofeed को ready करने में मुझे 1.5 गंते से जादा लग गया लेकिन मैंने अपने digital product का price आखिर क्या तो आज का काम हम यही पे रखते हैं क्योंकि हमारे पास आ चुका है एक another काम जैसे कि आप सब लोगों को पता है हम है एक photographer तो हमें functions की booking भी आती है और काम के चलते जलते एक booking आ चुकी है हमें आज शाम को Bengal ceremony के शूट पर जाना है के तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं वो जो उंगूर्थी नहीं होती डाल में वाली यह उंगूर्थी कहां पर डाल रहा हूं लेकिन यह गलत उंपली का यूज क्यों कर रहा हूं एक साइड लोग नाच रहे थे और दूसरी साइड हम दोनों चाहें पीने में बियस्त थे ओके तो मैंने यहां पे सारी हैड्लाइन डिस्क्रिप्शन वगरा चैट जी बीडिसी लिया एंड मैंने अपनी एड्स को रन कर लिया है मेरा बजट है 4 रूपे फर वन एड्सेट और मैं सिर्फ एक ही एड्सेट चला रहा हूं फिलाल के लिए क्योंकि इंट्रस्ट की दि इतना हो रहा है आप देख सकते हैं 14 बज़ कर 46 मिनट हो रहे हैं अब हम कल के तीन वज़ ही चेक करेंगी कि क्या हमें इस प्रॉड़क्ट में प्रॉफिट होता भी है या नहीं होते हैं यह चार सुवे लगाए हैं वो भी गए कैसे हो मित्रेगोणों का अफीज़ाद आशा के साथ हम यह वीडियो बना रहे हैं क्योंकि आज है हमारा रिजल्ट डेए and let me check my phone कि मुझे क्या रिजल्ट मिले है इन 24 हार्स दोस्तों जिस इस आप से यह रिजल्ट हमें दिख रहे हैं मुझे नहीं लगता यह रिजल्ट आपको दिखने चाहिए बेसिकली यहां पर सिर्फ six purchases होई हैं और six purchases में हमें सिर्फ 163 रूपीज से अर्ण किये हैं यूट्यो पे मैंने पहली बार कोई चैलेंज लिया था और मैं पहला ही चैलेंज हार गया था यह चीज मुझे अंदर ही अंदर खाई जा रही थी लेकिन वो कहते हैं न डूपते को तिनके का सहारा अभी भी मेरे पास दो दिन बचे थे और एक दिन में मैं पूरा एक digital product finalize करने की शमता रखता हूं तो मैंने सोची ही लिया कि एक ही दिन में मैं product finalize करने से ले करके उसको ads run करने तक सब कुछ complete करूँगा और फिर से 24 hearts में मैं आपके लिए एक और result ले के आऊँगा फिर क्या बस मैं लग गया उसी की तैयारी में रैसे मुझे बताते हुए काफी ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि हमने सिर्फ 400 रुपे का ad creative run करके इतना सारा amount profit में लाया है This is my first time जब मैंने 400 रुपे लगा करके 4000 का profit earn किया हो और अब मैं सोच रहा हूँ जो मैंने 400 रुपे लगाए थे उसको मैं double कर दूँ 800 रुपे का budget लगाते हैं और एक दिन हमारे पास और बचा है एक दिन हम और ad run करते हैं and next day आपको बता चलेगा कि हम कितने पानी में हैं फाइनली दोस्तों वो गड़ी आ चुकी है जब हम रेवील करने वाले हैं अपनी सेकंड इंकम बोबी 24 हार्स में तो चलिए सब कुछ आपको लाइव ही दिखाते हैं कि हमने अपने budget को डवल तो नहीं किया था लेकिन हमने अपने budget को 600 रुपीज कर लिया था और आज के revenue क अगर हम बात करें तो वो आपके सामने हैं मित्रों आप देख सकते फो 4000 होने में सिर्फ थोड़े ही बचे हैं बात करें कौन सा product था जो मैंने एक दिन में ready किया और एक ही दिन में उसमें इतना ज्यादा profit लेके आया एक्चली वो भी एक bundle ही है लेकिन उसमें मैंने 2000 प्लस short videos डाली थी जिनको आप upload करके YouTube चैनल को run कर सकते हो बाकि इसकी सारी detail मैं comment section में pin कर दोगा और हाँ ये challenge सबसे पहला challenge था मेरे YouTube पर और मैं इसको successfully complete कर चुका हो पाए दोस्तों